पहले टेस्ट के दूसरे दिन के राहुल की सेंचुरी के बाद बुमराह और सिराज की आतिशी गेंदबाजी के सामने ढेर हुई अफ्रीका। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार और हमारे चैनल Cricket Galaxy में। आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं पहले टेस्ट महामुकाबले के दूसरे दिन का पूरा हाईलाइट है। तो आप यदि दूसरे दिन का रोमांचक हाईलाइट देखना चाहते हो तो आपको वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए मैं आपको पूरा हाईलाइट दिखाता हूँ। भारत और साउथ अफ्रीका बीच पहला टेस्ट महामुकाबले का दूसरा दिन सेंचुरियन में खेला गया। जी हाँ दोस्तों, पहले दिन आठ विकेट गंवाने के बावजूद भी भारत दो सौ आठ रन बनाई थी, जिसमें के राहुल सड़सठ रनों की महत्वपूर्ण पारी खेल रहे थे। तो वहीं पर मोहम्मद सिराज सत्रह गेंद खेले थे, लेकिन दोस्तों अभी तक मोहम्मद सिराज का खाता नहीं खुला था। और साउथ अफ्रीका की तरफ से पहले दिन रबाडा ने पांच विकेट चटकाए थे। तो कुछ इस तरह से पहले दिन टोटल उनसठ ओवर खेला गया था और फाइनली आज खेला गया पहला टेस्ट महामुकाबले का दूसरा दिन। तो दूसरे दिन साठवीं ओवर डालने के लिए आते हैं जेराल्ड कोचडी और कोचडी की ओवर की पांचवीं बॉल पर मोहम्मद सिराज दो रन बटोर लेते हैं। तो वहीं दूसरे छोर पर बासठवीं ओवर के दूसरे बॉल पर के राहुल ने भी कवर ड्राइव लगाते हुए एक करारा चौका जड़ देते हैं। तो कुछ इस तरह से दूसरे दिन भी मोहम्मद सिराज और के राहुल काफी शानदार लय में साझेदारी बनाना शुरू कर देते हैं। इसके बाद तिरसठवीं ओवर के पहले बॉल पर राहुल फिर से एक करारा चौका जड़ देते हैं। जी हाँ दोस्तों, दूसरे दिन के राहुल चौकी पे चौका लगा रहे थे। इसके बाद पैंसठवीं ओवर डालने के लिए आते हैं कगिसो रबाडा और कगिसो रबाडा के ओवर में के राहुल एक चौकी और एक छक्के की मदद से दस रन बटोर लेते हैं। अब यहाँ से के राहुल ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों साउथ अफ्रीका की तरफ से छाछठवीं ओवर डालने के लिए आते हैं जेराल्ड कोचडी और जेराल्ड कोचडी आते ही अपने ओवर के पहले बॉल पर मोहम्मद सिराज को काइल वेरेन के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। मोहम्मद सिराज 22 गेंदों पर पांच रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं प्रसिद्ध कृष्णा और वहीं दूसरे छोर पर सेट हो चुके के राहुल ने इसी ओवर के छठी बॉल पर छक्के के साथ एक सौ तैंतीस गेंदों पर अपना सेंचुरी कंप्लीट कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, के राहुल शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए सेंचुरियन में सेंचुरी बना देते हैं। लेकिन दोस्तों सेंचुरी कंप्लीट करने के बाद कुछ खास बल्लेबाजी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि साउथ अफ्रीका की तरफ से अड़सठवीं ओवर डालने के लिए आते हैं नांद्रे बर्गर और नांद्रे बर्गर आते ही अपने ओवर के चौथे बॉल पर के राहुल को बोल्ड आउट कर देते हैं। के राहुल एक सौ एक रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलकर पवेलियन लौट जाते हैं। तो कुछ इस तरह से भारतीय टीम सड़सठ ओवर चार बॉल खेलकर दो सौ पैंतालीस रन बनाकर ऑल आउट हो जाती है। तो भारतीय टीम को ऑल आउट करने के बाद साउथ अफ्रीका की पारी शुरू हो जाता है और साउथ अफ्रीका की तरफ से पारी का आगाज करते हुए नजर आए एडन मार्करम के साथ डीन एल्गार और टीम इंडिया की तरफ से पहला ओवर डालने के लिए आते हैं जसप्रीत बुमराह और बुमराह के ओवर के चौथे बॉल पर एडन मार्करम सिंगल के साथ पारी का आगाज करते हैं। इसके बाद दूसरे ओवर के छठवीं गेंद पर एडन मार्करम एक करारा चौका जड़ देते हैं। तो वहीं दूसरे छोर पर तीसरे ओवर के दूसरे बॉल पर डीन एल्गार भी एक करारा चौका जड़ते हुए अपनी पारी का आगाज करते हैं। लेकिन दोस्तों टीम इंडिया की तरफ से चौथा ओवर डालने के लिए आते हैं मोहम्मद सिराज और मोहम्मद सिराज आते ही अपने ओवर की पांचवें बॉल पर एडन मार्करम को के राहुल के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। मार्करम सत्रह गेंदों पर पांच रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं Tony de Zorzi. Tony de Zorzi आते ही छठी ओवर के छठी बॉल पर एक करारा चौकी के साथ अपना खाता खोलते हैं। तो वहीं दूसरे छोर पर आठवीं ओवर के तीसरे बॉल पर एल्गार भी एक करारा चौका जड़ देते हैं। जी हाँ दोस्तों, टोनी डी जोर्जी और डीन एल्गार ने काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए साझेदारी बनाना शुरू कर दिए थे। इसी दौरान विकेट गिराने की उम्मीद से गेंदबाजी करने के लिए आते हैं प्रसिद्ध कृष्णा और प्रसिद्ध कृष्णा के ओवर के पहले बॉल पर एल्गार फिर से एक करारा चौका जड़ देते हैं। देखा जाए तो प्रसिद्ध कृष्णा के सामने डीन एल्गार काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे। पंद्रहवीं ओवर में दो चौकी के साथ आठ रन बटोर लिए थे। सोलह ओवर खेलने के बाद लंच ब्रेक होता है और सोलह ओवर में साउथ अफ्रीका उनचास रन बटोर लेती है, जबकि टीम इंडिया को सिर्फ एक ही विकेट मिलता है। लंच ब्रेक के बाद सत्रहवां ओवर डालने के लिए आते हैं शार्दुल ठाकुर और शार्दुल ठाकुर आते ही मेडन ओवर डाल देते हैं। और वहीं बल्लेबाजी की बात करें तो उन्नीसवें ओवर में Dean Elgar back to back दो करारा चौकी के साथ पारी को आगे बढ़ा रहे थे। इसके बाद बीसवें ओवर में टोनी डी जोर्जी दो चौकी के मैच से बारह रन बटोर लेते हैं। देखते ही देखते दोनों ही बल्लेबाजों ने हाफ सेंचुरी की साझेदारी भी कंप्लीट कर लेते हैं। दोनों ही बल्लेबाजों ने काफी शानदार लय में बल्लेबाजी कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, बाईसवें ओवर की पांचवें बॉल पर टोनी डी जोर्जी फिर से एक करारा चौका जड़ देते हैं। तो वहीं दूसरे छोर पर तेईसवें ओवर के चौथे बॉल पर डीन एल्गार भी चार रन बटोर लेते हैं। इसके बाद इसी ओवर के लास्ट बॉल पर सिंगल के साथ उन्नासी गेंदों पर अपना हाफ सेंचुरी कंप्लीट कर लेते हैं। हाफ सेंचुरी कंप्लीट करने के बाद डीन एल्गार काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, डीन एल्गार के सामने टीम इंडिया का कोई भी गेंदबाज टिकने का नाम ही नहीं ले रहा था। इसके बाद पच्चीस ओवर की पांचवें बॉल पर एल्गार फिर से एक करारा चौका लगा देते हैं। जी हाँ दोस्तों, एल्गार ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए चौके की झड़ी लगा रहे थे। इसी दौरान साउथ अफ्रीका ने 28 ओवर में 100 रन कंप्लीट कर लेती है। लेकिन दोस्तों इसके बाद उनतीसवां ओवर डालने के लिए आते हैं जसप्रीत बुमराह और बुमराह आते ही अपने ओवर के छठी गेंद पर टोनी डी जोर्जी को कैच आउट कर देते हैं। टोनी डी जोर्जी बासठ गेंदों पर 28 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं कीगन पीटरसन और कीगन पीटरसन कुछ खास बल्लेबाजी नहीं कर पाते हैं क्योंकि इकतीसवां ओवर डालने के लिए आते हैं दोबारा से जसप्रीत बुमराह और बुमराह आते ही अपने ओवर के दूसरे बॉल पर कीगन पीटरसन को बोल्ड आउट कर देते हैं। कीगन पीटरसन सात गेंदों पर दो रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं डेविड बेडिंगम और डेविड बेडिंगम आते ही इसी ओवर में चौकी के साथ अपना खाता खोलते हैं। इसके बाद तैंतीस ओवर के दूसरे बॉल पर एल्गार फिर से एक करारा चौका जड़ देते हैं। तो वहीं दूसरे छोर पर पैंतीस ओवर के दूसरे बॉल पर डेविड बेडिंगम ने एक गगनचुंबी छक्का लगा देते हैं। दोनों ही बल्लेबाजों ने काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए साझेदारी बना रहे थे। इसके बाद उनतालीस ओवर के छठी गेंद पर बेडिंगम फिर से एक करारा चौका जड़ देते हैं। तो वहीं दूसरे छोर पर चालीस ओवर के चौथे बॉल पर एल्गार भी एक करारा चौका लगा देते हैं। देखा जाए तो दोनों ही काफी विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए चौके की झड़ी लगा रहे थे। इसी दौरान तिरालीस ओवर के पहले बॉल पर डीन एल्गार ने चौका लगाते हुए एक गेंदों पर अपना सेंचुरी कंप्लीट कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, एल्गार की सेंचुरी कंप्लीट होने के बाद एल्गार काफी विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं। तो वहीं दूसरे छोर पर बेडिंगम भी पैंतालीस ओवर के चौथे गेंद पर पुल करते हुए छक्का लगा देते हैं। इसके बाद उनचासवीं ओवर की तीसरी बॉल पर एल्गार फिर से एक करारा चौका जड़ देते हैं और इसी के साथ साथ उनचास ओवर खेलकर टी ब्रेक हो जाता है। तो साउथ अफ्रीका टीम उनचास ओवर खेलकर एक सौ चौरानवे रन बनाई थी। तो वहीं पर टीम इंडिया तीन विकेट भी चटकाई थी। लेकिन दोस्तों टी ब्रेक के बाद पचासवीं ओवर डालने के लिए आते हैं जसप्रीत बुमराह और बुमराह की ओवर की पांचवें बॉल पर बेडिंगम फिर से एक करारा चौका जड़ देते हैं। इसके बाद चौवनवीं ओवर के तीसरे बॉल पर बेडिंगम फिर से चार रन बटोर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, डीन एल्गार और डेविड बेडिंगम ने काफी शानदार लय में साझेदारी बनाते हुए रनों को आगे बढ़ा रहे थे। इसके बाद अंठानवीं ओवर की लास्ट बॉल पर सिंगल के साथ डेविड बेडिंगम अस्सी गेंदों पर अपना हाफ सेंचुरी कंप्लीट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों इसके बाद कुछ खास बल्लेबाजी नहीं कर पाते हैं क्योंकि इकसठवीं ओवर डालने के लिए आते हैं मोहम्मद सिराज और मोहम्मद सिराज आते ही अपने ओवर के पहले बॉल पर डेविड बेडिंगम को बोल्ड आउट कर देते हैं। डेविड बेडिंगम सतासी गेंदों पर छप्पन रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं काइल वेरिन और काइल वेरिन आते ही इसी ओवर की चौथे बॉल पर चौकी के साथ अपना खाता खोलते हैं। तो वहीं पर टीम इंडिया की तरफ से बासठवीं ओवर डालने के लिए आते हैं प्रसिद्ध कृष्णा और प्रसिद्ध कृष्णा आते ही अपने ओवर की पांचवीं बॉल पर काइल वेरिन को के राहुल के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। तो कुछ इस तरह से काइल वेरिन सात गेंदों पर चार रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं मार्को एंसन और मार्को एंसन आते ही सेट हो चुके डीन एल्गार के साथ शानदार लय में साझेदारी बनाना शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों लाइट की वजह से छियासठ ओवर के बाद दूसरे दिन का महामुकाबला रोका गया, जिसमें डीन एल्गार 140 रन बनाकर नाबाद है। तो वहीं पर मार्को एंसन तीन रन। और सफलता की बात करूँ तो टीम इंडिया को अभी तक पांच विकेट मिले है और साउथ अफ्रीका ने दो सौ छप्पन रन बटोर लिया है। तो दूसरा दिन का महामुकाबला खत्म होने के बाद साउथ अफ्रीका ने ग्यारह रनों से लीड ले लिया है। तो दोस्तों ये हाईलाइट का वीडियो आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।